जिन्यवाद अध्यक्ष महुद्या जी आपने मुझे 280 के तहट बोलने का अफसर दिया अध्यक्षिया जी मैं आपका ज्यान छतरपूर विधान सभा में लगाताख ट्रैफिक जाम की बढ़तुई समस्या की तरफ दिलाना चाहता हूँ चतरपूर विधान सभा में सौफटा रोड और SSN मार्क पर हर रोज कई-कई घंटे का जाम लगा रहता है ये दोनों ही रोड प्री डवल्यूड के अधिकार छेत्रे में आते हैं DLF फार्म चतरपूर से कुतुब मेट्रो तक एक एलिवेटिड रोड बनाने की अत्यंत आफशकता है एलिवेटिड रोड बनने से ही इस छेत्र को ट्रैफिक जाम से मुक्ती मिल सकती है अध्यक्षा जी छतरपूर विधान सभा में बहुत सारे धार्मिक स्थान है बहुत वड़ा जैसे छतरपूर मंदिर है, रादा स्वामी सत्संग व्यास है, गुरुजी का आसरम है हंसलोक आसरम है, राजविद्या केंद्र है ये सभी धार्मिक आस्ताओं से जुड़े हुए संस्थान है और बहुत सारे बैंकवट भी है, जहां पर साधी आके सामाजी कारेकरम होते है और मेरे ख्याल से पूरी दिल्ली से ही लोग छतरपूर विधान सभा में आते है तो ट्रैफिक का जो वहाँ पर लोड है बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और हमेशा अब सबसे बड़ी जो ट्रैफिक जाम के समस्था है मेरे ख्याल से पूरी दिल्ली में आज छतरपूर में सबसे ज़्यादा है तो मेरे आपसे निवेदन है कि डिल्लेफ छतरपूर फार्मस के सामने से और कुतुब मेट्रो तक जल से जल एक एलिवेटेड रोर बनाया जा सके ताकि छेतर को इस समस्था से चुटकारा मिले एक अध्यक्साजी यहाँ पर एक टेंप्रेरी इसी रोड के बीच में दंदा हॉस्पिटल के सामने एक टेंप्रेरी कूडा घर भी है जिसकी वजह से भी जाम बहुत ज़्यादा लगता है क्योंकि कूडा रोड के फैल कर रोड पर आ जाता है और वहाँ पर गाय आ जाती ह हैं जिससे रोज बहाँ पर एक्सिडेंट हो रहे हैं तो मेरा आप से निवेदन है कि पूडे दान को भी जल्द से जल्द अटाया जाए और इस रोड को पूरे को सौफुटा रोड और SSN मार्ग को एलिवेटिड बनाया जाए बहुत बहुत दिन में आता हुए